हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है Deepak चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। सो गाइज़, अगर आप भी एक Second Hand iPhone ख़रीदने की सोच रहे हैं और आप कंफ्यूज हैं कि आपको आईफोन सेकेंड हैंड कहाँ से ख़रीदना चाहिए, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और कुछ टॉप के जो फ़ोन्स हैं अभी जिस प्राइस पे मिल रहे हैं, मुझे जो सही लग रहे हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप चाहें तो उन आईफोन्स को जो है ख़रीद सकते हैं। सो उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले फ्यूचर में आपको ऐसी काम की वीडियोस मिलती रहें। ज़्यादातर वीडियोस मैं आपको इसी चैनल पर ऐसी देता हूँ, आईफोन्स की जो सेल आती हैं उनसे रिलेटेड, आईफोन्स कहाँ सस्ते मिल रहे हैं, ऐसी वीडियोस आपको इसी चैनल पर मिलती रहती हैं। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए। सो गाइज़, यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ पहले दिखा देता हूँ। जो ये मेरा iPhone 12 है, मैं भी इसको Cashify पे ऐसे चेक कर रहा था कि मेरे इस फ़ोन की कीमत क्या होगी। तो सब कुछ करने के बाद मतलब मैंने इसमें देखा इसकी जो प्राइस थी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले आप लोग मेरे इस iPhone 12 की कंडीशन देख लीजिए। ये अभी भी वारंटी में, इस फ़ोन को अभी 16 तारीख आएगी तब इस फ़ोन को 7 महीने कंप्लीट होंगे। और यहाँ पे इसमें फिजिकल डैमेज कुछ भी नहीं है किसी भी साइड से, और ना ही जो है डिस्प्ले में कोई भी प्रॉब्लम है, ना ही कोई खास स्क्रैचेस हैं, ना ही कोई डैमेज है। तो इसकी जो ओवरऑल कंडीशन है मेरे iPhone 12 की, ये बहुत अच्छी है। और मैंने इस फ़ोन को ख़रीदा था 52,000 रुपये में, और ये फ़ोन जो है मेरे पास अभी भी बिल बॉक्स वही सब कुछ वैसे रखा हुआ है। सो यहाँ पे मैं इस फ़ोन को चेक कर रहा था कि देख रहा था कि इस फ़ोन की कितनी कीमत होगी। तो जब मैंने चेक किया तो यहाँ पे मेरे iPhone 12 की जो अपने जो प्राइस निकल के आई थी वो निकल के आई थी 33,000 रुपये, जो कि मुझे बहुत कम लग रही थी। मतलब 33,000 रुपये अभी मैंने इसको 7 महीने पहले 52,000 रुपये का ख़रीदा था और यहाँ पे मेरे फ़ोन की जो कीमत आई थी वो 33,040 रुपये होगी। अभी मैं यहाँ पे अगर बात करूँ तो यहाँ पे जो बंदा लेने आएगा तो इसको फ़ोन को फिर से एक बार देखेगा, हो सकता है इसकी प्राइस जो और डाउन हो सकती है। सो यहाँ पे मेरे इस iPhone 12 की जो प्राइस थी वो ख़रीदते टाइम मुझे मतलब बेचते टाइम तो ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा है। बट यहाँ पे अब हम बात करते हैं कि गाइस जो है अभी कौन सी टॉप डील्स मिल रही हैं, Cashify पे आप ले सकते हो। Cashify मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैंने अपने फ्रेंड के लिए एक iPhone SE 2 मंगाया था जिसकी कंडीशन मुझे बहुत अच्छी लगी थी। इस वजह से मैंने सोचा कि जो है आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊँ। तो यहाँ पे एप्पल वाले जो है सेक्शन में मैं गया, यहाँ पे मैंने कुछ देखा कि कुछ जो है आईफोन्स जो है आपका बजट अगर 15,000 रुपये 16,000 रुपये है, आपको अच्छा आईफोन जो है पहली बार ख़रीदने की सोच रहे हैं तो यहाँ पे कुछ अच्छे ऑफर्स आपको जो है वो देखने को मिल जाएंगे। सो यहाँ पे पहला आईफोन मिला था मुझे iPhone 8, जो कि 15,000 रुपये की प्राइस में एक अच्छा फ़ोन है ये। बट यहाँ पे इसकी जो प्राइस है 15,000 रुपये थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है, बट 15,000 रुपये भी एक iPhone 8 की प्राइस देखी जाए तो वो बहुत सही है। दूसरा फ़ोन जो है मुझे मिला एक iPhone 10 जिसकी कीमत 23,000 रुपये है और ये भी एक बहुत अच्छा फ़ोन है। iPhone 10 के बारे में आप जो है यूट्यूब पे जाके देख सकते हो कैसा फ़ोन है। यही वो एक ऐसा आईफोन है जिसमें मुझे पसंद है, मतलब इसका जो स्क्रीन साइज़ है वो 5.8 इंच का है, जो मुझे बहुत पसंद आता है। बट यहाँ पे सबसे जो बेस्ट डील मुझे लगी वो है ये है iPhone 11 Pro Max की। सिर्फ 41,000 रुपये से भी कम की प्राइस में आपको iPhone 11 Pro Max मिल रहा है, रिफर्बिश्ड है ये। सो यहाँ पे इसकी जो प्राइस है वो मुझे बहुत अच्छी लग रही है। iPhone 11 Pro Max एक बहुत अच्छा डिवाइस था अपने टाइम का गाइस, बट आज भी iPhone 11 Pro Max एक बहुत अच्छा फ़ोन हो सकता है। यहाँ पे आप iPhone 11 Pro Max की जो प्राइस है बहुत अच्छी है। इसके स्पेक्स की बात करूँ तो 6.5 इंच की OLED screen मिल जाएगी, एप्पल का A13 bionic processor और इसमें 4000 mAh के आसपास की बैटरी मिल जाएगी, ट्रिपल कैमरा सेंसर मिल जाएगा 12-12 मेगापिक्सल के और फ्रंट मेगापिक्सल जो है 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। सो ये iPhone 11 Pro Max एक अच्छा डिवाइस हो सकता है अगर आपका बजट 41,000 रुपये है तो। बट यहाँ पे अगर आपका बजट उससे भी कम है तो आप iPhone 8 Plus की ओर भी जा सकते हैं 15,799 रुपये में। ये भी एक बहुत अच्छा फ़ोन है, अंडर 20,000 अगर आपको मिल रहा है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि इस प्राइस में अगर आप कोई एंड्रॉयड नया फ़ोन ख़रीदते हैं और आप उसको अगर इस फ़ोन से कंपेयर करते हैं तो जो है आप iPhone 8 Plus को ज़्यादा बेहतर पाएंगे। वहीं पे iPhone 12 mini की प्राइस जो एक है 33,000 रुपीज़, जो मुझे ठीक लग रही है। 33,000 रुपये में iPhone 12 mini मिल रहा है। बट वैसे ये ज़्यादा प्राइस इसकी लग रही है क्योंकि ये फ़ोन नया 37-38 हज़ार रुपये में आप जो है आराम से आए दिन जो है फ्लिपकार्ट पे मिलता रहता है, तो वो लेना ज़्यादा बेटर रहेगा। बट इसकी प्राइस अगर अंडर 30,000 होती तो मेरे हिसाब से ये एक अच्छा आईफोन होता। वहीं पे अगर मैं बात करूँ iPhone 14 वगैरह की तो ये बहुत अच्छे ऑफर्स नहीं है। बट यहाँ पे जो सबसे अच्छे ऑफर्स लगे मुझे वो मेरे को लगा सबसे अच्छा एक ये iPhone 11 Pro Max जो मैंने आपको अभी दिखाया, और दूसरा ये iPhone 7 8 Plus, और यहाँ पे iPhone XS भी है। बट इनकी जो प्राइस है थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लग रही है। अगर आपके पास कोई बजट है तो आप बिल्कुल भी ले सकते हो। मुझे इस Cashify पे इसलिए ट्रस्ट हो रहा है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैंने फ़ोन ख़रीदा था तो मुझे अच्छी कंडीशन में मिला था। सो यहाँ पे कोई ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। इनके स्टोर्स भी है जो दिल्ली में कई मेट्रो में होते हैं, तो मैंने वहाँ पे भी एक्सपीरियंस लिया है, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है मेरा Cashify से। तो आप ख़रीद सकते हो। बाकी सेलबडी वगैरह, टू गुड वगैरह आपको जहाँ से ज़्यादा सही मिला वहाँ पर जा सकते हो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। बट यहाँ पे Cashify पे मेरा मतलब लेन देन है थोड़ा सा, तो मुझे लग रहा है कि ये मुझे अच्छा एक्सपीरियंस देता है Cashify। बाकी आपका क्या कहना है नीचे कमेंट करके बताइए, और क्या आपके पास कोई आईफोन है या फिर प्लान कर रहे हो तो प्लीज़ उस बात को नीचे कमेंट में लिखिए। मैं जो है कोशिश करूँगा आपको एक अच्छा अच्छा जो है आईफोन की सेल और अच्छे अच्छे डिस्काउंट्स के साथ आपको वीडियोस देने की। सो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे भी आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलती रहें। सो मिलते हैं आप लोगों से अगले अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।